पाकिस्तानी वायू सेना की तरप से बुधवार सुबह उवी हरकत का जवाब देते समय भारत का एक मीग क्रैश हो गया। विडेश मंत्राले की और से कहा गया था कि हमारा मीग पाइलेट मिसिंग है। मुधवार सुबह जम्मू एवं कश्मीर के नवशेरा सेक्टर में पाकिस्तान की लड़ाकू वीमानों ने भारतिय वायू सीमा का अतिक्रमन किया। भार्तिय वायुसेना के लड़ाकु वीमानों और साथी जमीन से की गई जवावी कारवाई के कारण पाकिस्तान के F-16 वीमानों को लोटने पर मजबूर होना पड़ा लेकिन इसके पहले उसके एक F-16 वीमान को मार गिराया गया जिसका मलबा पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर क भीतर तीन किलोमेटर दूर गिरा इसी मुडवेड में भारत का एक मिग भी छति ग्रस्त होकर पाकिस्तानी सीमा में गिर गया जिसके पाइलेट अभिनंदन को पाकिस्तानी मिल्ट्री ने गिरफतार कर लिया है जनेवा कन्वेशन की अधिकारों और नियमों का उनलंगन कर पाकिस्तान ने भारतिया पाइलेट का घडियो पाकिस्तानी मिडिया में जारी कर दिया And thereafter, the officers into the unit which I was taken to. This is what I would expect my army to behave as and I am very impressed by the Pakistanis Army. Okay, wonderful. So, wing command, you hail from which place in India? Am I supposed to tell you this, Neetha, I am sorry. I am from down south. You are from down south? Yeah. Okay. And are you married? Yes, I am. You are married? Yes. Okay. किनी दो देशों के बीच चाहे कितनी भी दुश्मनी क्यों ना हो अगर उनका कोई सैनिक एक दूसरे का युद्धबंदी बन जाता है तो उस पर कुछ इंटरनेशनल प्रोटोकॉल लागो होते है जिसकी तहट न तो उससे पुश्टाश की जबरदस्ति की जा सकती है और नहीं धमकी दी जा सकती है ऐसे बंदियों को गोपनिय रखना जरूर जो उनके सैनिकों को मिलती है जनेवा कन्वेंशन के तहट उन्हें ये सभी अधिकार मिलते है भारत ने पुश्टी की है कि भारतिय वायुसेना के पाइलट अभिनंदन पाकिस्थान के कबजे में है वही पाकिस्थान ने पाइलट का विडियो सोशल मीडिया और ये मुकाउल नंगन किया है